rahul gandhi जी जो हमारे महबूब नेता हैं, उनके खिलाफ किस तरह से bjp ने एक षड्यंत्र पूर्वक जो rahul gandhi जी की संसदीय सदस्यता समाप्त की है, उसके विरोध में आज सभी जगह सत्याग्रह का के माध्यम से केंद्र सरकार को जगाने का, चेताने का एक प्रयास किया जा रहा है. लोकतंत्र की हत्या करने के प्रयास चल रहे हैं. ये अघोषित आपातकाल जैसा है. घोषित आपातकाल में मालूम तो रहता है कि अभी आपातकाल लगा हुआ है, लेकिन यह एक अघोषित आपातकाल जैसा है. किस तरह मनमानी कर रहे हैं पूरा देश देख रहा है. एक छोटे से मुद्दे को लेकर के लाखों व्यक्तियों द्वारा चुने गए rahul gandhi जी की सदस्यता को समाप्त करना, यह उनके षड्यंत्र का, कुचक्र का एक हिस्सा है. लेकिन rahul gandhi जी ने कहा कि मैं राहुल सावरकर नहीं हूं, मैं rahul gandhi हूं और मैं कभी डरता नहीं, डरो मत. सत्य परेशान हो सकता है, सत्य पराजित नहीं हो सकता. rahul gandhi जो एक निष्ठा की भावना के साथ के अंदर नफरत मिटाने के लिए भारत जोड़ो यात्रा लेकर के निकले थे, उसके बाद से लोग परेशान हैं.
स्पेलिंग भी सही कर दी थी।
और अडानी के बीच में क्या संबंध है, सिर्फ एक प्रश्न पूछा. आज किस तरह से किस किस का पैसा लगा हुआ है जानना चाहता है, देश जानना चाहता है.
हाँ संजय भैया तो निकल गए, वहाँ भरत भट्ट करके होगा।
हिंडनबर्ग की जो रिपोर्ट आई उसके बाद में अडानी जी कहां दो नंबर से फिसल करके कहां आ गए, अगर आए तो इसके अंदर देश का किस किस संस्थाओं का पैसा लगा हुआ है, ये सब चीजें जानने का rahul gandhi जी का एक सवाल था जिसको संसद में उठाने का हक बनता है, लेकिन वो न करके, और जो bjp जिस तरह की मनमानी कर रही है उसके खिलाफ में हम लोग ये सत्याग्रह कर रहे हैं.
हाँ अच्छा, पूरे में लगाना पड़ेगा। चलो एक बार लगा के देखो ना कैसे करना है, क्या करना है, देखो एक बार। मैं खोल रहा हूँ।
पूरे rajasthan में सत्याग्रह चल रहा है और
ये तुम।
इसके परिणाम ये आएंगे कि मोदी जी डर गए हैं, मोदी जी पूरा डरे हुए हैं, घबरा गए, उनके पास कोई जवाब नहीं बनता है. और जब जब मोदी डरता है तब कभी जुडिशरी को।